नमस्कार, मैं chief editor anti corruption India news से आज uttar pradesh के कानपुर शहर में न्यायालय में मौजूद हूँ और मैं देख रहा हूँ यहाँ पे एक प्रकरण आया है जिसको हमारे कार्यालय में सूचना दी गई थी कि एक प्रकरण है, हत्या का मामला है, वो किस तरह से हत्या हुई है, इसकी जानकारी के लिए anti corruption team ground zero पर उतर कर आज आई है न्यायालय में और यहाँ के अधिवक्ता से बात करेगी, उनसे भी जानकारी लेगी कि किस तरह से प्रकरण क्या है मामला, उससे अवगत कराएंगे। और मैं पहले देखता हूँ यहाँ पे जो पीड़ित-, पीड़िता बैठी हैं, मैं उनसे रूबरू होता हूँ। क्या नाम आपका?
अंशु जायसवाल।
ये है अंशु जायसवाल। मैडम ये बताइए कि आपका क्या प्रकरण, क्या मामला है, जरा तेज आवाज में संक्षेप में बताइए।
मीरा वर्मा होमगार्ड, वो मेरे घर के सामने रहती थी और वो मेरे पति को दबाव डालती थी कि अप, अपना परिवार छोड़ के मेरे पास रहो, इसलिए उन, उन्होंने मेरी बा-, उन्होंने अपनी बात नहीं रखी, इसलिए उन्होंने सुसाइड।
जैसे कि इनका कहना है, इनके पति को एक होमगार्ड, लेडी होमगार्ड अपने चंगुल में फांस कर और उसको उससे अवैध संबंध बनाना चाहती थी और उनसे शादी करना चाहती थी, जिस पर उन्होंने इनकार किया तो उसने षड्यंत्र के तहत उनकी हत्या करा दी। किस तरह उनकी हत्या हुई, इससे अवगत कराएं।
फांसी।
उनको फांसी उन्होंने क्यों लगाई, क्या रीजन था, क्या कारण था, पूरा संक्षेप में बताइए। जी आप बताइए।
वो पापा के ऊपर अ, दबाव बनाती थी कि मतलब अपने बीवी और बच्ची के बच्ची को छोड़ के मेरे साथ रहो, और ऐसा करने से पापा मना कर देते थे तो वो उनको धमकियाँ देती थी कि अ, मैं तुम्हें पुलिस में पकड़वा दूँगी, जेल करवा दूँगी, क्योंकि वो होम गार्ड थी। तो ऐसी मतलब धमकियाँ वो अक्सर दिया करती थी, जिसके डर के कारण उन्होंने वो डिप्रेशन में आके उन्होंने सुसाइड कर लिया।
ये सूचना आपको कब प्राप्त हुई कि आपके पिताजी से उसके किस तरह संबंध थे या पिताजी को किस तरह धमकियां दे रही थी, ये आपको कैसे जानकारी हुई?
हमें कुछ दिन पहले ही जानकारी हुई थी, अ, मतलब जब ये सब हुआ था उसके कुछ दिन पहले ही हमें, हमें नहीं पता था, पर वो मतलब आए दिन पापा को ऐसे टॉर्चर करती थी, जिसमें मतलब पापा बहुत डिप्रेशन में आ चुके थे और एक मतलब उन्होंने फांसी ऐसे लगा लिया था।
आपके पिताजी के क्या नाम है?
अजय जायसवाल।
ये जो वारदात हुई है ये कब की है?
8 फरवरी की है और 7 फरवरी को वो मतलब, अ, ये सब हंगामा हुआ था।
तो इस पर क्या कार्रवाई आप लोगों ने अभी तक कराई?
हम लोग ने कार्रवाई, अ, मतलब हम लोग ने।
जैसा कि ये बता नहीं पा रही है बुरी बात को अपने, मैं इनके वकील साहब से ही जानकारी कर लेता हूँ, पूछता हूँ प्रकरण के बारे में, क्योंकि पीड़िता इनके कार्यालय में आई हुई है और ये उनका कैरेंट भी केस भी हैंडल कर रहे हैं। मैं इनसे ही जान लेता हूँ पूरा प्रकरण क्या है। क्या नाम वकील साहब का?
सर मेरा नाम एडवोकेट शिवम गुप्ता है।
ये शिवम गुप्ता जी हैं। शिवम गुप्ता जी, जो आपके ये बैठे हुए हैं, पीड़िता बैठी हुई है आपके कार्यालय में, आप इनका केस हैंडल कर रहे हैं, ये क्या प्रकरण, क्या मामला है, जरा संक्षेप में बता दें।
सर एक महिला होमगार्ड थी मीरा वर्मा, जो अजय जायसवाल के ऊपर बराबर ये दबाव बना रही थी कि आप मेरे साथ रहिए, मेरे साथ शादी कर लीजिए, जो कि खुद भी से वो शादीशुदा थी और ये भी शादीशुदा है, इनकी एक बेटी है, जिस पर वो ये दबाव बनाती थी कि ज़बरदस्ती छोड़कर इनको तलाक देकर खुद से आकर इनके महिला के साथ रहें, होमगार्ड के साथ रहें, जिससे क्षुब्ध होकर जब बहुत सी कोशिशें उसकी नाकाम हो गई, मना करने के बाद नहीं मानी और ये धमकी देने लगी कि अब तुम्हें मैं जेल भिजवा दूँगी। उसके एक दिन पहले उसने पुलिस वालों को बुलवाकर इनके घर में मारपीट भी कराई। अब अगले दिन अजय जायसवाल डर के कारण या उसका परेशान हो गया कि अब तो मुझे जेल ही भेज देगी ये, क्योंकि अब उत्पीड़न का जो भी मुकदमा था अब ये लगा देगी। इतना डर गया वो व्यक्ति, क्षुब्ध होकर तब उसने सुसाइड कर लिया। This case is totally abetment of suicide 306।
जिस तरह आपने वकील साहब ने अवगत कराया इस प्रकरण को, और मैं इनसे पूछता हूँ, ये उसके जो संबंध थे, ये क्या वह संबंध उसके थे या ये जबरन इनको परेशान कर रही थी?
जबरन परेशान कर रही थी, मतलब पुलिस में थी, इस कारण से वो दबाव बनाने लगी कि तुम मेरे से मिलो, बात करो। अब सर होता क्या है, मोहल्ले में कोई है आमने सामने रह रहा है, कभी मिल गया, बात हो गई, वो एक अलग चीज़ होती है।
ये उनकी पड़ोसी थी।
बिल्कुल बिल्कुल पड़ोसी थी और दबाव बनाने लगी उन पे कि अब तुम मुझसे शादी कर लो।
तो ये जायसवाल साहब करते क्या थे?
सर ये प्राइवेट जॉब करते थे अपना, किसी ऑफिस में जो आठ दस हज़ार का वेतन इनको मिलता था, ये अपना जॉब करते थे।
तो जब इनको इनकी जो मिसेस हैं, इनको अब इसके अवगत, इस प्रकार से अवगत इनको कराया गया, तो इन्होंने क्या एक्शन लिया?
जब अब सर हिंदुस्तान में कोई भी महिला को जब ये चीज़ पता चलती है या अवगत हुई, इन्होंने बहुत रोकने की कोशिश करी। अब उनका ये डर था कि अगर जो ये बात करती है, मेरे से फ़ोन करती है, मैं नहीं करूँगा तो ये मेरे पे मुकदमा दाखिल कर देगी, मुझे जेल भिजवा देगी। इसी बात का डर दबाव बनाती रही बनाती रही, तब कहीं बात इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि सुसाइड उनको करना पड़ा।
जिस तरह उनका कहना है कि वो पुलिस विभाग में होमगार्ड के पद होमगार्ड थी, जिसका वो उसका दुरुपयोग कर रही थी पद का अपने, और इन पर दबाव बनाकर इनके पति पर वो शादी करना चाहती थी। और इनकी पत्नी यहाँ बैठी है, मैं इनसे पूछता हूँ, आप हमें बताएं, तो आपको जब आपके संज्ञान में मामला आया कि उनके उनके ऊपर दबाव बना रही है, क्या इसके उसके खिलाफ कोई कार्रवाई की आपने?
जी नहीं।
कोई कार्रवाई नहीं की आपने। आप कौन है?
हम उनकी बहन है अजय जायसवाल की।
अजय जायसवाल की बहन है। आपको क्या इस प्रकरण में संज्ञान में आया आपके, तो आपने क्या एक्शन लिया और क्या जानकारी इस प्रकरण की?
सात तारीख की रात में दो पुलिस वाले को लेके आई, घर में मारपीट होने लगी, हमने बाच-, बीच बचाव कराया। उसके बाद मेरी भाभी अपने मायके चली गई और ये मायके चली गई तो फिर वो सुबह उठा, मेरे कमरे में सो रहा था, फिर सुबह उठा, अपने कमरे का ताला उसने तोड़ा और फिर वो वहाँ गया, नहाया धोया। फिर उसने कहा, मतलब हमने पूछा कि चाय नाश्ता कर लो, तो वो कुछ लिख रहा था, लेकिन हम लोग समझ नहीं पाए कि वो सुसाइड नोट लिख रहा है। तो कुछ लिख रहा था और गए नाश्ता पूछने तो उसने कहा अभी हम नहीं करेंगे। उसके बाद मैं बीमा हॉस्पिटल चली गई, वहाँ से आई, हमने कहा लाओ खाना पूछ लें, तो देखा वो पंखे में लटका था।
आप भी जॉब करती है?
जी।
जब वापसी आई तो देखा कि आपके उसकी लाश लटकी हुई थी, फिर आप लोगों ने क्या एक्शन लिया?
फिर क्या हम लोगों ने पुलिस वालों को बुलाया।
तो पुलिस वालों ने क्या एक्शन लिया?
उन्होंने क्या एक्शन लिया अभी तक तो कुछ नहीं ले रहे थे।
आपका कहना है कि मतलब पुलिस को सूचना देने के बाद पुलिस ने मतलब कोई एफ आई आर कराई, पोस्टमार्टम कराया, कुछ हुआ था उसमें?
ना, पोस्टमार्टम तो हुआ था लेकिन पंचनामा शायद, हाँ उनसे पूछ।
जैसे कि इनको अभी अधूरी जानकारी है, इनके वकील साहब पूरी प्रकरण को पूरा देख चुके हैं, इनकी पूरी जानकारी है। मैं इनसे ही पूछ लेता हूँ वकील साहब से, इस प्रकरण बताइए, इस कल में प्रकरण में हुआ क्या, वो क्या अभी कानपुर जेल में है या उसकी अरेस्टिंग हुई है या नहीं हुई है, और उसके बारे में पूरा अवगत कराएँ।
देखिए, मैं शुरू से बताता हूँ। आठ तारीख की ये घटना होती है और सेम डे तहरीर दे, पुलिस आती है, उसको तहरीर दी जाती है। पुलिस ये कह के तहरीर नहीं लेती है कि अभी पोस्टमार्टम नहीं हुआ है, पोस्टमार्टम के बाद हम तहरीर लेंगे, इसलिए एक दिन की डिले हो जाती है। जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई तब पुलिस पे द-, जब मीडिया में बात हुई तब पुलिस पर कमिश्नर तक बात पहुंची, तब नौ तारीख को रात के साढ़े ग्यारह बजे पुलिस एफआईआर दर्ज करती है। चलिए दर्ज हो गई एफआईआर। अब पुलिस अरेस्टिंग नहीं कर रही थी, जो कि क्लियर कट मैटर तीन सौ छः चार सौ बावन का बन रहा था। उसके बाद भी पुलिस अरेस्टिंग नहीं कर रही थी। पीड़िता बराबर कमिश्नर ऑफिस, मुख्यमंत्री को लेटर लिख रही थी, पेश हो रही थी और बराबर धमकी भी मिल रही थी, इनको दबाव भी आ रहा था कि पैसे ले लो, कॉम्प्रोमाइज़ कर लो, लेकिन पीड़िता नहीं झुकी और कानून व्यवस्था पर अपना विश्वास बनाए रखा, जो कि परिणाम और निष्कर्ष ये निकला कि जो महिला होमगार्ड थी वो हाई कोर्ट तक गई और वहां तक इनको कोई रिलीफ नहीं दी गई। एटलीस्ट एट लास्ट ये हुआ कि हाई कोर्ट ने भी कंसीडर किया कि सुसाइड नोट पे प्रथम दृष्टया नाम इनका पाया गया है और ये प्रथम दृष्टया आरोपित पाई जाती हैं और विचारण चलेगा। तब आज ये जेल में, इनको शुक्रवार को लास्ट अभी शुक्रवार को जेल भेज दिया गया, जेल दाखिला हो चुका है और अब ये जेल में है। और हम न्यायालय से और न्याय व्यवस्था पर पूरी विश्वास रखते हैं और हमें उम्मीद है इनको न्याय मिलेगा।
जैसा कि वकील साहब ने अवगत कराया, इस प्रकरण का उन्होंने संज्ञान लेकर इस पर इन्होंने सारे आला अधिकारियों को अवगत कराया और उस पर कार्रवाई कराई। कार्रवाई का कार्रवाई का नतीजा ये हुआ कि आज वो महिला होमगार्ड जो उन पर जबरन शादी के दबाव बना रही थी जायसवाल पर, और जायसवाल सुसाइड करने के लिए मजबूर कर दिया, आज इन्होंने उसको जेल भिजवा दिया। और कुछ बताना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से?
हम यही चाहेंगे सर, आप लोग भी जो हमारे संविधान है उसका चौथा स्तंभ है और मीडिया ने शुरू से इस प्रकरण में मदद की। जब मीडिया में बात आई, कमिश्नर तक बात पहुंची, तब उन्होंने आदेशित किया और उनके आदेश के बाद ही एफआईआर दर्ज हुई है। और अभी भी हम यही चाहेंगे कि ये बेटी बिन बाप की है और इसको डर रहता है कि ये आगे ले आती जाती है, ऐसा ना हो कोई घटना हो, तो मैं इसकी सुरक्षा की भी मांग करना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से। और ये भी चाहूँगा कि कोई भी पीड़ित व्यक्ति अगर है तो उसको मैं यही कहूँगा कि कानून व्यवस्था पे भरोसा रखे, विधि पे भरोसा रखे, न्याय व्यवस्था पे भरोसा रखे। न्याय या सत्य हार सकता, हारता नहीं है, थकता जरूर है बट हार नहीं सकता। सत्यमेव जयते सर।
जैसा कि इन्होंने प्रकरण को अवगत कराया, मैं इनकी बात को यहाँ के आला अधिकारियों को, यहाँ तक कि यहाँ के मुख्यमंत्री को अवगत कराऊंगा, इस प्रकरण को संज्ञान ले। और जो जायसवाल जी जिनका सुसाइड करके मौत हो चुकी है, उनकी फैमिली को सुरक्षा दी जाए। और वो जिस तरह से यहाँ पर गुहार कर लगा रही हैं, यहाँ अधिकारियों से हमें सुरक्षा दी जाए, इन्हें खतरा बना हुआ है। और मैं अगली अपडेट में किसी नए प्रकरण से अवगत कराएंगे, तब तक की राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों से बने रहिए anti corruption India news के साथ। मैं chief editor Athar Hussain anti corruption से, साथ में कैमरामैन हरीम चौरसिया। नमस्कार, जय हिंद।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।